हाई फ्रेंज, वेलकम टुम टुमें चानल, हनीस ब्यूटी एंड हेल्थ अगर पाटी जाने के पहले, आप इस होम रेमिडी को एक 15 मिनिट लगाओ इस होम रेमिडी को इस्तामाल करोगी ना, इससे चेरा जो हे फेशल जैसे ग्लो हाता है, चोई आप टाइटन होगा, और ब्राइटन होगा आज का वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, पाटी पैग, यह पैग कम स्क्रब है यह अपना स्किन केर में आड कर से आड करने स्किन ग्लोइंग भी होता है, ब्राइटनिंग होता है अगर आप पाटी फांक्शन जाना है, इंस्टेंटली आपको फेशल जैसे ग्लो चाहिए तो आप लोग के लिए ए रेमिडी बहुत अच्छा काम करता है इसे स्किन ब्राइटनिंग टाइटनिंग होगा, इंस्टेंटली टैन भी रिपूव होगा और स्किन का टेक्चर भी इससे इंप्रूव होता है तो आप लोग के लिए इस वीडियो लेकर आएटी, जरूर इस वीडियो को स्टार्टिंग से इन तक जरूर देखे, आप लोग को अच्छे रिजल मिल जाएंगे और आप अभी तक मेरे चानल को सब्सक्रेब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्रेब करें और इंस्टाग्राम में फॉलो करना है तो लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिशन बॉक्स में है आप ओ लिंक को क्लिक करने से इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो तो इसके लिए एक लीन बॉल में हमें एड़ करना है एक चेमब चावल का आटा और एक छेमब चीनी दो से तीन डॉफ्स अफ शेहत हनी एड़ कीजिए इसके बाद इसमें आदा कटा ओवा नेम बुकरस एड़ करना है और इसमें पानी एड़ करके इसको अच्छे तरह मिक्स कीजिए क्योंकि इस क्रब आप पाटी फंक्शन जाने के टाइम पे इस क्रब को चेहरे के ऊपर अपले कीजिए आप इसको अपले करने से स्किन टाइटन होगा ब्राइटन होगा आप 15 मिनिट में आपको फेशल जैसर ग्लू आता है क्योंकि चीनिक को आप इस तरह इसतामाल करके देखे इसे स्किन ब्राइटन और टाइटन होने के साथ इसाल स्किन को कॉंपलेक्शन भी वढ़ता है और स्किन भी गोरा होता है गोरा चेहरे के लिए बहुत अची तरह काम करता है आप इसको चेहरे को face wash या cleanser से wash कीजिए इसके बाद इस scrub को all over चेहरे के उपपर अपले करके 5 मिनिट तर स्क्रब कीजिए इसके बाद फिर दुबारा पाने से wash कीजिए इस तरह करके देखिए skin glowing और brightening हो जाता है इस pack को आप 10-15 मिनिट यूज़ कीजिए इसके बाद चेहरे को नॉर्मल पाने से wash कीजिए आप चाहिए तो एक 10 मिनिट के बाद दुबारा face wash भी इस्तमाल कर सकते हो इसके बाद आप अपना make-up स्टार्ट कर सकते है क्योंकि party function जाना है तो इस तरह यूज़ कीजिए अगर आप regularly इस्तमाल करना है मतला regular innocence की हफते में 2-3 बार इस्तमाल करना है तो चेहरे को अच्छी तरह दो लीजिए स्क्रब करके इसके बाद wash कीजिए पांच मिनिट के बाद एक अच्छे सा moturizer और sunscreen इस्तमाल करें क्योंकि इससे चेहरा tan free रहता है हमेशा moturize रहता है और चेहरे के उपर black spot, जूरिया बिल्कुल नहीं आएंगे आज की मेरी वीडियो, वीडियो पसंदाने से वीडियो को like से जरूर कर देना और वीडियो को बारे में कुछ comment आउट है तो नीचे comment section ने comment कीजिए फिर मिलती हूं next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई